Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए कुछ Amazing Kitchen tips के साथ कुछ बढ़िया सी रेसिपीज़ भी लेके आई हूँ जो आपका वक्त भी बचाएगा और आपका काम भी आसान करेगा। फ्रेंड्स, थोड़ी सी भी वीडियो अगर पसंद आती हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए देर नहीं करते हैं, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। आज मैं आपको स्प्राउट्स की बहुत ही बढ़िया रेसिपी बताऊंगी जो इंस्टेंट है और स्प्राउट्स हमें खाना भी चाहिए क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर होते हैं। इसे ज़्यादा कुक करने से इसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं कैसे लेती हूँ ये बता देती हूँ। कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल दिया है, एक चम्मच से भी थोड़ा सा कम। इसमें मैं डाल दूँगी जीरा, आप चाहे तो देसी घी का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। कटे हुए लहसुन डालूंगी। लहसुन मुझे बहुत पसंद है, अगर आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। यहाँ एक चौथाई चम्मच के करीब अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डाल दिया है। आप हरी मिर्च को भी काट के ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी, साथ ही में नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ धनिया जीरा का पाउडर ले लिया है। मसाले जले नहीं इसलिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे इस तरह से। और अब हम जो स्प्राउट्स हमें खाना है उतने स्प्राउट्स इसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए स्प्राउट्स हमें खाना चाहिए फ्रेंड्स। स्प्राउट्स कैसे बनाते हैं अगर आप जाना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, मैं वो वीडियो भी लेके आऊँगी। इसको हल्का सा मैं टॉस कर दूंगी, इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। वैसे कच्चे खाएंगे तो और भी अच्छा है, बट मुझे इस तरह से टॉस करके पसंद है। सुबह सुबह के ब्रेकफास्ट में ये ज़रूर बना के खाइए। मैं हफ्ते में तीन दिन तो ये खाती हूँ और जब भूख लगती है शाम को तभी भी मैं ये खा लेती हूँ। बस ये हो चुका है, दो मिनट ही आपको करना है। फिर मैं गैस फ्लेम ऑफ कर लेती हूँ और इस तरह से आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। आप इसमें डाल दें अब लेमन जूस, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा, और फ्रेश धनिया आप डालना चाहते हैं तो डालिए। तो सुबह सुबह का टाइम है फ्रेंड्स, अभी मैं इसे खाने वाली हूँ ब्रेकफास्ट में, तो मैं ज़्यादा तामझाम यहाँ करती नहीं हूँ। मैं फिर इसमें बस लेमन जूस डाल दूँगी और इसी तरह से इसे मिला के कंज्यूम कर लूँगी। हैवी भी होता है, साथ ही में प्रोटीन और फाइबर से भी भरपूर। कैसी लगी टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप देख लेते हैं। तो आप सभी के रिक्वेस्ट पे शकरकंदी को बिना पानी के कैसे बॉईल करें ये मैं बताऊंगी फ्रेंड्स। ये तरीका बहुत ही इजी है और इससे इसके न्यूट्रिएंट्स भी ख़त्म नहीं होते, ना ही इसमें पानी भरता है। बहुत ही टेस्टी लगते हैं क्योंकि इसके छिलके बहुत ही पतले होते हैं, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तो तेल ले लिया है, जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हो वो लगा लें। इससे इसके छिलके ही छिलके निकलते हैं फ्रेंड्स, साथ ही में शकरकंदी नहीं निकलती है। तो ये टिप आप याद रखिएगा। जैसे हम बैंगन जब भूनते हैं तो कैसे बैंगन पे लगाते हैं, उसी तरह से यहाँ पे भी हमें इस तरह से अप्लाई कर लेना है अच्छी तरह से।
अब बिना पानी के प्रेशर कुकर में नहीं करने वाले हैं तो कैसे करेंगे? ये तरीका बहुत ही अनोखा है फ्रेंड्स, इसके न्यूट्रिएंट्स भी बने रहेंगे, साथ ही में बहुत ही अच्छी टेस्ट भी इसमें आ जाएगी। तो यहाँ ऑयल लगा दिया है। अब मैं यहाँ ले लूँगी कढ़ाई, जो हम सभी के घर पे होती है। वैसे आप प्रेशर कुकर का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं, बस उसके ऊपर ढक्कन नहीं लगाना है। अब मैं ये जो ऑयल थोड़ा सा है, इसको मैं इस तरह से कढ़ाई के अंदर भी लगा लूँगी। बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिएगा, कढ़ाई भी यहाँ ख़राब नहीं होने वाली है। आराम से पानी डाल के आराम से इसे धो सकते हो। अब जो शकरकंदी हमने ऑयल लगाई है, उसको इस पर लग देंगे। शकरकंदी लेने के टाइम पे एक बात का ज़रूर ध्यान दें कि मीडियम साइज़ की ही ले। अब ढक्कन ले लें जो इस पे आए, बट ढक्कन को हम डायरेक्टली नहीं लगाने वाले हैं। इस तरह से इसे कपड़े में लपेट के लगाएँगे। इससे क्या होगा, जो वेपर्स बनेंगे वो कपड़े में ही रहेंगे, अंदर पानी नहीं जाएगा। तो बस कोई भी कपड़ा ले ले और इस तरह से इसको रैप कर ले प्लेट को। ये देखिए, ज़्यादा मोटी शकरकंदी लेती है तो उसमें स्वाद नहीं आता और पकने में भी टाइम लगता है। तो इस टिप का ज़रूर याद रखें। गैस लो फ्लेम पे रखा है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी बस छिड़कना है, दो चम्मच के करीब। ये देखिए इस तरह से। इससे क्या होगा, इसमें स्टीम बनेगी और बहुत ही अच्छी तरह से हमारी शकरकंदी कुक हो जाएगी और अंदर पानी भी नहीं भरेगा। बस दो चम्मच आपको एक बार डालना है। अब ये जो कपड़ा लगाया हुआ ढक्कन है, इसको इस पर रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। इस तरह से पाँच से सात मिनट के बाद इसे खोल के चेक कर लेंगे। और ये देखिए, अभी आपको लगेगा ये हुआ ही नहीं है। ये ये आपको उलटते पलटते रहना पड़ेगा फ्रेंड्स इस तरह से। इसलिए मैंने कहा था बहुत ज़्यादा मोटी शकरकंदी नहीं लीजिएगा, उसमें टाइम भी लगता है और उसमें स्वाद भी नहीं रहता। तो इस तरह से फिर से मैं थोड़े टाइम के लिए इसे रख दूँगी। पाँच मिनट हो चुके हैं, फिर से ओपन करके देख लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से इस पर स्पॉट्स आने लग गए हैं, ये देख सकते हैं आप। और कढ़ाई का बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिएगा, पानी डाल के आप आराम से इसे क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए, और ये कढ़ाई तो अभी तक भी मैं यूज़ कर रही हूँ, तो आपको पता ही है फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैं फिर से इसे पाँच मिनट के लग, रख दूंगी। पंद्रह से सत्रह मिनट में फ्रेंड्स ये हो जाते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्टली डन है। अब चलिए इसको चेक कैसे करें, तो आप नाइफ़ या फॉक लेके इस तरह से इंसर्ट करके देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा नरम नहीं, बस हल्का आपको लगे तो आप इसे निकाल दें। अब ये देखिए, इसको कट करके बता देती हूँ। इसका कलर देखिए अंदर से पीला, अनलाइक कि अगर आप पानी में इसे बॉईल करते हैं तो इसका अंदर का जो कलर है वो भी फीका हो जाता है और टेस्टलेस हो जाता है, कोई इसे खाना पसंद नहीं करता। बट इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो फिर आप आराम से सभी लोग खा लेंगे। मैंने इसकी टिक्की भी बनाना बताया था आगे, आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो कमेंट करिए, मैं उसका लिंक दे दूंगी। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी टिक्की बनती है फ्रेंड शकरकंदी की। ये देखिए, सिर्फ और सिर्फ छिलका निकल रहा है, बिल्कुल भी शकरकंदी नहीं निकल रही। इतना गरम गरम मैं यहाँ छील रही हूँ, देख सकते हैं आप। बहुत ही टेस्टी हेल्दी ये शकरकंदी है, इस मौसम में मिल रही है अभी तो मार्केट में भर भर के। तो इस तरह से आप बना के इसे एंजॉय कीजिए। कैसी लगी टिप कमेंट करें।
चलिए फ्रेंड्स, अगले टिप देख लेते हैं। तो आज मैं आपको पापड़ के साथ एक बहुत ही बढ़िया चाट बताऊंगी जो आप कोई भी पार्टी ओकेशन पे बना सकते हैं। कोई आ रहा है तब आप बना सकते हैं, या शाम को चार बजे की हल्की फुल्की भूख में भी इसे बना के खा सकते हैं। सबसे पहले पापड़ को हम दो हिस्सों में कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ सीजर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरह से परफेक्ट सेमी सर्कल हमें मिल जाएगा। अब मैं यहाँ तवा रख दूंगी और सबसे पहले पापड़ को सेकने का तरीका देख लीजिए। यहाँ पापड़ ले लिया है और एक कपड़े से इसे हल्के से दबाते जाएंगे। ये देखिए, उलटते पलटते आप पापड़ को सेक लें। आपको गैस पे इसे डायरेक्टली नहीं करना है, अदरवाइज जल सकता है। ये देखिए, और कपड़ा ज़रूर लीजिएगा। जब आपको लगे पापड़ हो गया है तो इसको इस तरह से जल्दी से जल्दी रोल कर लीजिए और थोड़े टाइम आपको इसको पकड़ना होगा, दो से तीन सेकेंड। और ये देखिए, दूसरा भी करके बता रही हूँ। तो यहाँ हम पापड़ के बेसिकली कोन बना रहे हैं फ्रेंड्स। तो आप ये कोन बना के रख सकते हैं और जब कोई आ रहा है तो आप उनको फिर इसके अंदर क्या भर के दे सकते हैं। ये देखिए, कुछ हेल्दी, कुछ टेस्टी, कुछ चटपटा इसमें भरते हैं। तो यहाँ कोन्स हमारे रेडी है। इसे एयरटाइट कंटेनर में भर के आप रख सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। पार्टी के लिए एकदम परफेक्ट ये जो रेसिपी बता रही हूँ वो है। स्प्राउट्स जो हमने अभी सेके थे, बस उसी में मैं आपको एक वेरिएशन करके बता रही हूँ। आप इसमें प्याज ऐड कर सकते हैं, ककड़ी ऐड कर सकते हैं, टमाटर ऐड कर सकते हैं, कटे हुए आलू ऐड कर सकते हैं और धनिया तो डालना ही डालना है। ये देखिए, एकदम हेल्दी हम यहाँ चटपटा बना रहे हैं। थोड़ा सा और लेमन जूस डाल देंगे और ये इमली की खट्टी मीठी चटनी इसमें ऐड करेंगे। हम यहाँ बनाने जा रहे हैं चाट। ये देखिए, आपके पास अगर हरी चटनी है वो भी ऐड कर सकते हैं और मैं यहाँ थोड़ा सा नमकीन भी ऐड करूँगी फ्रेंड्स। इसमें सेव है, बूंदी है या कोई और नमकीन अगर आपके पास है वो ऐड कर सकते हैं, या इसी तरह से भी आप इसे खा सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला डालूंगी जिससे चटपटा हो जाएगा। तो अब मेरे पास यहाँ आलू भुजिया है तो थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए, और इसे फटाफट से मिला लेते हैं। तो ये जब आपको सर्व करना है तभी आपको सब एक साथ असेंबल करना होगा। और ये देखिए, जो पापड़ के हमने क्यूट क्यूट से कोन बनाए हैं इसमें इसको डाल देंगे। तो पार्टी हो, घर में कोई मेहमान आ रहा हो, उसको इम्प्रेस करना हो या चार बजे की भूख हो, उसमें आप इस तरह के आइटम बना के खा सकते हैं जो टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो आप नमकीन को ऑब्वियसली स्किप कर ले जब अगर आप हेल्थ वाइज इसको देखना चाहते हैं। ये देखिए, एकदम टेस्टी है, साथ ही में दिखने में भी बहुत ही सुंदर है। और बच्चों को अगर आप इस तरह से प्रेजेंट करेंगे तो जो स्प्राउट्स नहीं खाते थे वो भी ज़रूर खाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही अच्छे भी दिखते हैं। कैसी लगी आपको ये मज़ेदार सी पापड़ कोन का स्प्राउट्स चाट, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips? कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और कोई भी टिप अगर आप फॉलो करते हो, ट्राई करते हो तो वापस आके आपके फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा ताकि दूसरे इसे पढ़े और ज़रूर ट्राई करे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.